सूरत की क्राइम ब्रांच पुलीस को एक अपरात की गुथी सुलजाने में बड़ी कामियाभी मिली है जिसमें इस बार सूरत की क्राइम ब्रांच पुलीस की पकड में आये हुए दो लोग अपरादी जो की बड़े मकानों को टारगेट कर चोरी की घटनाओं को अंजाम देत तब एक मकान में से चोरी की जगा पर से CCTV में एक मोपेड पर सवार दो लोग फुटेज में नजर आएं जिसके संदर्ब में पुलीस द्वारा गाड़ी के नंबर के आधार पर जांच सुरू की गई और पुलीस द्वारा दो लोगों की गिरफतारी की गई है पकड़े गई दोनों अपरादी के गुनाहित इतिहास होने के संदर्ब में जांच पड़ताल करने पर ये चोरी उनके द्वारा किये जाने की बात का इकरार अपरादीयों ने किया है जो की पुलीस द्वारा की गई कारवाही में अपरादीयों द्वारा अलग अलग तीन उसमें रखे सोने चांदी के गहने एवं नगत रोखो की चोरी को अंजाम दे कर जो रास्ते से घर में प्रवेश करता था उसी रास्ते से बाहर निकल जाता था और बाहर निकल कर वेंटिलेशन फिर से फिट कर देता था इसी तरह चाला की पुर्वक चोरी को अंजाम दे कर घटना का कोई भी सबूत घटना स्थल पर छोड़ता नहीं था और क्राइम ब्रांच पुलिस द्वारा पकड़े गए अपरादी से पूछिताच करने पर पता चला कि अपरादी पहले से ही चोरी की घटनाओं को अंजाम देने में कोखियात रह चुके हैं और कई गुनाहों में सलिम्त भी है इस बार सूरत की क्राइम ब्रांच पुलिस ने दोनों अपरादीयों को पकड़ कर प्रभा उध्यान नायर निवासी प्रियंका ग्रीन सोसाइटी भेस्तान और सारुख खां उर्फ फुलका निवासी भेस्तान विस्तार इन दोनों अपरादीयों को सूरत की क्राइम ब्रांच पुलिस ने पकड़ा और सलाखों के पीछे पहुचाया और उनके पास से पुलिस ने कुल मिला कर 16,3,890 रुपे का मुद्दामाल कबजे किया मुद्दामाल पुलिस ने कबजे किया और आगे की जा सूरत क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। जा सूरत क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। जा सूरत क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। जा सूरत क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। जा सूरत क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। क्राइम ब्रांच पुलिस ने शुरू की है। आ त्रणे गुना ने अंदर गयलो ओरिजिनल मुद्धा माल। जे असल मुद्धा माल चे एक अपजे कराव में होचे। आल त्रण गुना ओटेक्त थे आचे। आगल नी रपास चालूचे। परवीन पठान समाचार, इंडिया निवस सूरन।